फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। आज जो मैं आपको आ, किसी मेडिसिन के बारे में बताना चाहती हूँ, दो मेडिसिन हैं, एक पुत्रजीविक बीज और दूसरा है हमारा shivlingi Beej. Shivlingi Beej Aur Putrajeevak Beej दोनों ही बीजों के पैकेट के ऊपर आप देख सकते हो कि क्या लिखा हुआ है। ये दोनों ही लेडीज़ और लेडीज़ के, फीमेल के जितने भी फर्टिलिटी से प्रॉब्लम है, इनफर्टिलिटी है, या आपको कॉन्स्टिपेशन है, या आपको पेट का कोई रोग है, या फिर आपको ये कह सकते हैं कि आप किसी सिस्ट है आपकी यूट्रस में है, ओवरीज में कोई सिस्ट है, चॉकलेट सिस्ट है, या और भी किसी टाइप की सिस्ट है, आपके पेट में सोज है, यूट्रस में किसी भी तरह की सूजन है, तो उनके लिए ये दोनों ही जो आयुर्वेदिक मेडिसिन हैं आप ले सकते हो। पहली बात, इनका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, आप इन्हें आराम से ले सकते हो। मेल और फीमेल दोनों यूज़ कर सकते हैं। लेना कैसे है मैं आपको पैकेट के पीछे वाला भी दिखा देती हूँ, अगर आपको विजिबल हो। ठीक है जी, ये है shivlingi Beej, आप इसका अच्छे से देख लो कि क्या लिखा हुआ है, उसके बाद में मैं आपको बता देती हूँ कि क्या क्या लिखा हुआ है। ठीक है जी, जो shivlingi Beej है इसके तो बीज निकले निकलवाए ही होंगे, तो आपने सिर्फ इनको लेना है और मिक्सी में ग्राइंड कर देना है। मिक्सी में ग्राइंड करके पाउडर बन गया। उसके बाद पुत्रजीविक बीज, इसे आप तोड़ोगे, मैं आपको दिखा देती हूँ कि ये कैसे नज़र आते हैं। ये छोटे छोटे बीज हैं, बड़े हार्ड हैं, इसका जो शेल है वो बड़ा हार्ड है, और ये है इसके बीच में से जो बीज निकलेगा वो वाला। इसे भी आप मिक्सी में ग्राइंड कर लोगे। मिक्सी में ग्राइंड करने के बाद दोनों पाउडरों को इकट्ठा कर लो और एयर टाइट कंटेनर में रख लो। आपको लेना कैसे है, आपको सुबह नाश्ता और शाम को खाने से एक या डेढ़ घंटा पहला पहले दोनों टाइम ही खाना खाने से एक या डेढ़ घंटा पहले आपने दूध, जो दूध है वो गाय का होना चाहिए, मतलब गाय के दूध के साथ आपने आधा चम्मच लेना है। ठीक है, आपको जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं ये उनमें बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होगा, ये मुझे भी लगता है कि बेनिफिशियल होगा। अब ये मैं क्यों ले रही हूँ, जो मिथ है वो ये है कि इन्हें खाने से बेबी बॉय कंसीव होता है, और अगर देखो, अगर पैकेट के हिसाब से चलो तो यहाँ पे कुछ मेंशन नहीं है कि इससे बेबी बॉय होगा। इसमें ये लिखा हुआ है कि स्त्री के विकारों में लाभदायक और गर्भावस्थाएं के रूप में लाभप्रद पत्र। तो ये फीमेल के जितनी प्रॉब्लम्स हैं उनके लिए और मेल की जितनी इनफर्टिलिटी से रिलेटेड प्रॉब्लम है उनके लिए बेनिफिशियल होगा। तो आ, मैं ये इसलिए ले रही हूँ क्योंकि मेरी शादी को पाँच साल हो गए हैं और मुझे एक बार भी कंसीविंग नहीं हुई, और मैंने बहुत सारे ट्रीटमेंट करवा लिए हैं, आयुर्वेदिक भी करवा लिए, एलोपैथिक भी करवा लिए, लेकिन एक बार भी बेनिफिट नहीं मिला।
फिर और मेरी जो मेन प्रॉब्लम है वो मुझे चॉकलेट सिस्ट की है। तो जिसने मुझे ये रिकमेंड किया है उन्हें सिर्फ ये था कि वो बिल्कुल ठीक ठाक हैं, उन्हें कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन कंसीविंग नहीं हो रही थी। विद इन टू मंथ इनका यूज़ करने से उन्हें कंसीविंग हो गई है। तो उन्होंने मुझे भी दिया कि यहाँ पे सभी रोगों के लिए है। और मैंने गूगल पे चेक किया कि ये वाकई किस किस चीज़ में बेनिफिशियल हैं, तो जितनी चीज़ें थी तो मैंने आपको बता दी हैं कि ये किस किस चीज़ में काम आएंगी। आपके हार्मोन इम्बैलेंस है, आपके पीरियड्स इरेगुलर हैं, आपके सिस्ट है, आपका सूजन है, आपके पेट में कोई प्रॉब्लम है, आपको किसी भी तरह की जो फीमेल इनफर्टिलिटी है उसे दूर करने में हेल्प करेगा। मेल में भी सेम ही चीज़ में हेल्प करेगा, मेल भी ले सकते हैं, फीमेल भी ले सकते हैं। आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि इसके साथ आपने कोई भी और मेडिसिन नहीं लेनी है। मीन्स कि आप कोई एलोपैथिक कोई आ, कोई और कोई मेडिसिन नहीं लोगे, होम्योपैथी एलोपैथी किसी टाइप की मेडिसिन नहीं लोगे। अगर आप ये वाली मेडिसिन खा रहे हो शिवलिंगी और पुत्रजीविका, तो आप यही वाली मेडिसिन ही खाओगे। तीन महीने के लिए तो आपको यूज़ करना ही करना है। अगर तीन महीने में आपको कंसेप्शन हो गई तो आप इसे खा तो सकते हो, लेकिन जब आप डॉक्टर के साथ कंसल्ट कर लोगे कंसेप्शन के बाद, तब आप ये वाली मेडिसिन बंद कर दोगे, उनसे पूछ के कि मैंने ये वाली खाई थी, अब मैं ये खाऊं या ना खाऊं, वो आपको फिर डॉक्टर सजेस्ट कर देंगे। ठीक है, आपकी ये बहुत मुझे लगता है हेल्प करेगा। मैंने तो अभी वन वीक हुआ है कि मैंने इसे यूज़ करना शुरू किया है दूध के साथ, गाय के दूध के साथ। इसका ज़्यादा बेनिफिट गाय के दूध के साथ ही मिलेगा। और बस आप अपना ध्यान रखें, और अगर मैंने जिस चीज़ के लिए ये इस्तेमाल करनी शुरू की है, अगर उसका मुझे बेनिफिट मिला, वाहिगुरु करे कि ये चीज़ हो जाए, तो फिर मैं आपका रियल, अपना रियल रिव्यू आपके साथ शेयर करूँगी। और वाहिगुरु करे कि आपको जिस चीज़ के लिए ये मेडिसिन चाहिए तो आपको भी ये हेल्प करे, आपकी जो मनोकामना है वो पूरी हो। पुत्र है या बेटी है या पुत्र है ये तो मुझे नहीं पता, बस जो भी बच्चा आए वो स्वस्थ आए, मैं यही मांगती हूँ, चाहे आपके हो चाहे मेरा। लड़का लड़की तो वो भगवान की देना है, वो भगवान नहीं देना है। तो आप ये मेडिसिन लो और शेयर ज़रूर करना अगर आपको बेनिफिट मिला हो, अगर आपने पहले कभी यूज़ किया हो, ताकि हम में भी पॉजिटिव वाइब्स आएँ और वाहेगुरु आपके में आपकी भी विश पूरी करे। तो यही है। Thank you so much. Male भी ले सकते हैं, फीमेल भी ले सकते हैं। कितना कितना लेना है, कैसे कैसे लेना है। अगर आपको पीरियड्स की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है कि आपको two to three three month नहीं आते और हार्मोन इम्बैलेंस है, तब तो आप थ्री से सिक्स मंथ लोगे। जिसने मुझे ये वाली मेडिसिन, ये ये मैं पतंजलि की बात नहीं कर रही, उन्होंने तो मुझे shivlingi Beej Aur Putrajeevak Beej के बारे में बताया था कि ये वाले बीज अब किसी भी पुरानी जहाँ पे आयुर्वेदिक मेडिसिन मिलती है वहाँ से ले आओ, खुले मिल जाएंगे। लेकिन मुझे नहीं मिले, तो फिर मैंने इन the end मैंने पतंजलि के मंगवा लिए। तो ये मैं इनकी कोई वो प्रमोशन नहीं कर रही, आपको जैसे खुले पैकेट मिलते हैं खुले ले लो, ठीक है जी। और मात्रा कितनी है वो सब इसी पैकेट के पीछे मेंशन है, आप भी उतनी ले लो, दोनों की सेम सेम क्वांटिटी होनी चाहिए। अगर 100 ग्राम ये बीज निकालने के बाद 100 ग्राम ही आपका पाउडर ये होना चाहिए, 100 ग्राम पाउडर ही आपका ये होना चाहिए। मिक्स करो और अपना गाय के दूध के साथ आधा आधा चम्मच ले लो खाना खाने से एक या डेढ़ घंटा पहले, ठीक है जी। Thank you so much. आपको ये बेनिफिट करेगा, डेफिनेटली करेगा।